हेलो और वेलकम गाइज मैं हूँ आरिफ और आप देख रहे हैं लर्निक चैनल गाइज आज की जो वीडियो बहुत ही जादा इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज के अपनी इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी टेक्नीक बताऊंगा जिससे की जो आपका डिजाइन ह बनाते हैं और वो डिजाइन देखने में काफी जादा खाली होता है काफी जादा ब्लैंक लगता है तो हम लोग उसको फिल करने के लिए कुछ शेप का यूज करते हैं तो आज मैं आपकी यही प्रॉब्लम खतम करने वाला हूं और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे हम किसी टेक्स्ट को ऐसा शेप ऐसा डिजाइन ऐलिमेंट यूज कर सकते हैं क्योंकि जो टेक्स्ट होता है उसकी एक अपनी ब्यूटी होती है उसकी अपनी अलग खुपसूर्ती होती है अगर हम लोग उसको पहचान लें अगर हम लोग उसका ठीक से यूज कर जो कि शेप तो हर कोई यूज करता है जैसे कोई रेक्टेंगल कोई ट्रेंगल कुछ सरकल को कुछ भी यूज करते हैं लेकिन जो एक टेक्स्ट की शेप आती है निकल करके वह काफी जादा अलग आती है तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप किसी एक टेक्स्ट को किसी एक वर्ड को कैसे अपने डिजाइन में डिजाइन एलिमेंट की तरीके से यूज कर सकते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखें आपको काफी कुछ सिखने को मिलेगा इस वीडियो से तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो तो गाइस मैं आ चुका हूँ फोटोशॉप में और यहां पर मैं एक फाइल कर लेता हूँ 1080x1080 की और with 300 resolution के साथ क्रेट करेंगे फाइल को तो मेरे पास यह फाइल उपन हो जाएगी यहां पर ठीक है आप कोई भी solid color ले सकते हैं तो मैं जैसे की इसमें ले लेता हूँ यहां पर यलो यह थोड़ा अब मैं सबसे पहले इसमें वह image को लेकर आऊंगा जो मैं use करने वाला हूँ इस design में तो मैंने already इसको cut करके रखा हुआ है और मैं इसको यहां पर drag करा लेता हूँ करानी के बाद में मैं इसको कर दूँगा यहां से थोड़ा छोटा अपने file size के according ठीक है और इसको मैं रख दूँगा कुछ यहां पर ठीक है तो आप देख सकते हैं कि यह मैंने यहां पर एक थोड़ा सा rule of third के हिसाब से रखा है मैं सभी designs में जादा तर rule of third का यूज करता हूँ अगर आपको rule of third के बारे में देखना है तो मैंने अल्लेडी वीडियो बनाई भी है जिसका link description में दिया है आप देख सकते हैं अब मैं simply यहां पर कोई भी text add करूँगा ठीक है तो जैसे मैं यहां पर font ले लेता हूँ विबास ठीक है और font size ले लेता हूँ यहां पर sorry 50 ठीक है और यहां पर मैं लेता हूँ आर यू इसका color कर देता हूं मैं white और इसकी जो spacing वगरेरा है इसको कर देता हूँ मैं bottom और इसका alignment कर दूँगा मैं left अब इसकी spacing यह जो बीच की है इसको थोड़ा सा कम कर दूँगा मैं ठीक है ताकि देखने में थोड़ा ये ऐसे ठीक लगे और इसको मैं इस लेयर के पीछे कर दूँगा ये जो मेरे model वाली image है ये इसके पीछे कर दूँगा और ये जो regular है इसको यहां से कर देते हैं ठीक है तो मैं देखने में कुछ ऐसा लग रहा है अब मैं इसके नीचे और भी टे Barnes डाल सकता हूं तो मैं यहां से कुछ भी टेक्स्ट लेता हूं जैसे मैं यहां पर यूज करता हूं ताइम्स का अभी simple font है जО्वह और यहां इसको 5 और यहां पर कुछ जो भी ऐसी sample text डाल देता हूं मैं अभी के लिए और इसकी spacing auto करके इसको यहाँ पर रख लेता हूं कुछ ऐसे यह मैं sample text डाल रहा हूं इस video का मेरा motive है कि आपको design से पहले वह समझ में आजाए तो मैं इसमें बताने वाला हूं कि हम लोग कैसे font को design element की तरीके से use करते हैं और इसको यहां से कर देता हूं मैं बोल्ड तो यह कुछ देखने में ऐसा लगेगा और हलका सा इसको ऐसे अब मैं और भी इसमें font डाल सकता हूं तो जैसे कि अगर मैं इसमें डाल दूं यहां पर sport academy और इसका भी मैं font लिलता हूं विबास यह और इसका alignment कर दूंगा मैं यहां से right और इसको रख देता हूं मैं कुछ यहां पर यहां पर रख सकते हैं आप दोनों side में से कहीं पर भी रख सकते हैं और इसको थोड़ा सा मैं बढ़ा देता हूं around 15 ठीक है और इसका size यहां से spacing कर दूंगा कम ठीक है अब 15 ठोड़ा ज्यादा है इसको यहां से 12 कर देते हैं और spacing ठोड़ इसी और कम ठीक है जो academy है इसका color मैं यहां से change कर देता हूं white कर देता हूं तो अब मैं यहां पर भी कोई text लिख सकता हूं तो जैसे कि में alt प्रेस करके alt को hold करके और इसको drag कर देता हूं तो यहां पर इसकी copy हो जाती है और इसको कर देता हूं मैं यहां पर जैसे call now ठीक है और यहां पर number एड़ कर देता हूं कुछ भी number आप कर सकते हैं मैं sample दिखा यूज कर सकते हैं ठीक है और इसका फॉन और कम कर देना हो एठ और इसको हमसे कर देता हूं सबमढों कि तो यह मेरा कुछ बन गया, मेरे पास सिर्फ इतना ही टेक्स्ट है, तो आप देख सकते हैं किовор्द इसी अब ह्यासित गजय है कितना एक अलग लेवल का दिखिगा एक क्रेटिव डिजाइन लगेगा तो कैस अब जो इसमें मैं यूज करने वाला हूं तो आप देखोगे कि डिजाइन एक दम से चेंज हो जाएगा और एक दम से कितना जादा अलग लगेगा अब मैं सिंपली टेक्स तूल लोंगा और यहां प 500 यह या फिर इसको फोड़ा सा और बड़ा कर देता हूं जो फाइफ फिफ्टी कर देता हूं और यह जो मेरी लेयर है यह जो मैंने एस लिखा यह सबसे नीचे है बैग्राउंड वाली लेयर के ऊपर ठीक है और मैं इसको सिंपली यहां पे सेट करता हूं तो आप हो गया है ठीक है और इसको थोड़ा सा मैं ऐसे कर सकता हूं कुछ यहां पर इससे नीचे से भी हल्का सा कर जाए और इसको मैं यहां पर रखूंगा और यह जो मेरा नीचे अला फॉंट है इसको मैं थोड़ा यहां पर रखता हूं और इसके साइस हल्का साम कम कर देंगे र कर सकते हैं तो यह मैंने यहां पर रख दिया तो आप देख सकते हैं कि जो एक सिंपल डिजाइन था वो देखने में इतना ज़्यादा सही लग रहा और इसको भी थोड़ा में यहां से कर दूंगा अब अब अपनी शेप के कोडिंग सारा का सारा डिजाइन चेंज कर सकते हैं और इसका जो CALL नाउल था इसको मैं कर दूंगा येलो कलर में अब देख सकते हैं कि डिजाइन कितना जाधा एकदम से अलग क्रिटीव डिजाइन बन गया और इसमें थोड़ी से ये seperti add कर देता हूं किश्टम शेप में जाओंगा और यहां पर मेरे को forming जाएंगी कि अजिए कि कर सकते हैं सिंपली यहां पर बैट कर देंगे और इसको यहां पर प्रमाड कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ मैने एक लेटर का यूज आए एस का और उस से मेरा डिजाइन कितना जादा बढ़िया बन गया कितना जादा क्रिटिव हो गया अगर मैं इसको यहां से अनबोल्ड कर दूँ, यह जो मैंने S लिखा था, इसको जो bold रखा था, अगर मैं इसको यहां से regular कर दूँ, तो भी बड़िया लगेगा यह, और इसको मैं थोड़ा सा इधर drag कर दूँ, तो भी अच्छा लगेगा, आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, अगर मैं S की जगे पे कुछ all लिखूं, जैस इसको हमें set करना है, आपको बस ऐसे set करना होता है, कि हम अपने font को set कर सकें, और यहां पे इसको अप्यार कर देते हैं, बुल्ड, कुछ ही यह, और size कर देंगे, थोड़ा सा छोटा, यह अपने design और अपने font के हिसाब से आप इसको change कर सकते हैं, ठीक है, और थोड़ा सा औ और बड़ा करना पड़ेगा, I think यह, कुछ ऐसे, या ऐसे रख सकते हैं, यह ज़्यादा सही लग रहा है, और इसको मैं, और यह जो are you ready लिखा हुआ है, इसको मैं कर दूँगा, यहां पे set, और जो a है, इसको फिर से again, बॉल्ड करके देखता हूँ, सारी regular, regular में कुछ खा हगा कुछ यहां, और इसको यहां, और यह जो मेरा part है, इसको कर दूँगा, ब्लैक, आप देख सकते हैं कि यह design भी किता ज़्यादा सही लग रहा है, यह और यह जो यह था, इसको मैं कर दूँगा, यहां से white, और यह यल्लो भी रख सकते हैं, जैसे, ठीक है, आप देख सकते हैं कि आपने सिम्पली टेक्स्ट को एज अलिमेंट यूज करके किते अच्छे डिजाइन बना लिए आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपने देखा कि कैसे हमने फॉंट को एक लेटर को एज डिजाइन एलिमेंट यूज के अपने दिजाइन के अदर जो कि यूज करने के बाद में हमारा डिजाइन जो है वह एक अलगी लेवल का लगने लगा अलगी क्रेटिव लगा ठीक है तो आप भी अपने किसी भी डिजाइन में इस टाइब के फॉंट इस टाइब के लैटर को एज़ाइन अलिमेंट यूज कर सकते हैं तो आप भी अपना जब भी इस टाइब कर बनाया तो मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर टेक करें मेरी डिश्रिप्शन म अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक लिए थेंक यू